संभल जाओ, फोन कॉल आ रहे हैं, आपके सामने धमकियाँ आ रही हैं, कभी भी कुछ भी किसी का हो सकता है। मत इस पंगे में पड़ के अपनी कौम को, अपनी पार्टी को, अपने लीडरों को बदनाम मत करो और खुल के कह दो सुरक्षा में चूक हुई, सुरक्षा में चूक।
साथ ही हमारे साथ M.S. BITTA साहब, M.S. BITTA साहब हमारे साथ हैं। M.S. BITTA साहब, आप बीते कुछ दिनों से लगातार हमारे इस डिस्कशन का हिस्सा हैं और आपको इस हमारे शो में लाने के पीछे मकसद यही है कि एक पार्टी हित से ऊपर एक, एक ओपिनियन, एक राय, एक, एक समझ लोगों को मिले, क्योंकि आपने आतंकवाद को बहुत क्लोजली देखा और सिर्फ देखा नहीं है, उसे अनुभव किया है। ये जिस तरह के कमेंट्स या जिस तरह के थ्रेट एसएफजे की तरफ से आ रहे हैं, इनको लेकर कितनी चिंता इस वक्त होनी चाहिए?
देखो, मुझे कई वर्षों से इनकी धमकियाँ आ रही है। पीछे 15 अगस्त को इन्होंने कहा था कि हिमाचल की धरती पंजाब के साथ है, खालिस्तान की बात करते हुए एक कहा था, और जो मंत्री, जो चीफ मिनिस्टर झंडा लहराएगा उसको लहराने नहीं दिया जाएगा, बम्बों से उड़ा दिया जाएगा। मैं चीफ मिनिस्टर को जाके मिला, डीजीपी को मिला, ये मेरी जिम्मेदारी आपकी नहीं, ये हमारी वीर भूमि है, आप अपना कर्म कीजिए। जब मैं उसका चैलेंज कबूल करने आया, मुझे पता था कि रास्ते कहीं ना कहीं कार बम लगाएँगे, पर मैं मौत का कफन बाँध के निकला था। अभी 15 अगस्त की बात है, 5 जगह पे झंडा लहराया और कहा पन्नू, चैलेंज करके पन्नू, ये खालिस्तानियों तुम्हारा बाप आ रहा, पहले भी लड़ता रहा, अब भी लड़ूँगा, आखिरी सांस तक लड़ूँगा। पहली गोली पहले की तरह मेरा सीना पार करेगी, फिर कहीं मेरे जवान को लगेगी। ये पन्नू है, पन्नू पुन्नू चुन्नू कई जानते हैं, भाटिया जी ने सही बोला। मुद्दे पे आए, देश की सुरक्षा का सवाल। हमारे प्रधानमंत्री सीमाओं की रक्षा करते हैं, खुद जाके नए साल में दिवाली के दिन हर शुभ मौके पे कड़क बर्फ के अंदर जहाँ जवान की बंदूक पकड़नी मुश्किल होती है, और वहाँ जाकर के उस जवानों के साथ दिन मनाते हैं। दिल्ली में पहले की तरह जिस तरीके से पीएम हाउस में, मैं भी उसमें शामिल हूँ, हम हजारों नौजवान लेके जाते थे मुबारकें देने के लिए। ना पीएम ने कहा ये मेरा कर्म नहीं, मेरा कर्म है, मैं देश की रक्षा करूँगा, और जाते हैं। उस पीएम के लिए सुरक्षा प्रबंध पूरा ना हो, और मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ पूरे देश के अंदर पीएम सुरक्षित नहीं है। केरला में भी सीपीएम सीपीआई की सरकार है। मैं अभी होके आया, कल भी बोला, परसों, हमारा पीएम सुरक्षित है। मैं गुजरात में जाता हूँ, अगर मेरे जैसा व्यक्ति वहाँ सुरक्षित है अच्छी नींद सोता है तो प्राइम मिनिस्टर का भी है। बॉम्बे के अंदर जाएँगे पीएम, होम मिनिस्टर, मैं या कोई कोई सुरक्षित नहीं है, पर बॉम्बे के अंदर चले जाएँगे, औरंगाबाद में सुरक्षित है। सवाल पूरे देश की सुरक्षा हर जगह पे बटी हुई है। ये जो आपने सबसे अच्छी बात की है सुरक्षा के ऊपर, हमें कोई ना कोई ऐसी एक हिंदुस्तान की सरकार को प्लानिंग बनानी चाहिए कि स्टेट गवर्नमेंट के अंदर सुरक्षा विंग बिल्कुल अलग किए जाएँ, उसमें राजनीतिक दबाव ना हो। जिस तरीके से नरेंद्र मोदी जी पंजाब में गए, उस तरीके से पॉलिटिकल टेररिज्म, राजनीतिक गुलामी के अंदर अधिकारियों ने अपने पॉलिटिशियन सत्ता में बैठे हुए हुक्म माना। जिस तरीके से राजीव गांधी का हुक्म उस वक्त के इंटेलिजेंस के चीफ नारायणन जी, जो पीएम के मनमोहन सिंह के 10 साल सुरक्षा सलाह कर रहे, माना और राजीव गांधी इस दुनिया से चले गए। रिकॉर्ड में है, निकाल लीजिए। क्या इस तरीके से हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के ऊपर हुक्म माना गया, इनकी सुरक्षा को ऐसे कर दो? क्या वो पैकेज देने वाले थे? क्या वोट बैंक का फर्क पड़ने वाला था? क्या किसी पार्टी का नुकसान होने वाला था?
ठीक ठीक है, ठीक ठीक,
क्या किसी पार्टी का फायदा होने वाला था? देखो मैं देखो मैं बात सुनूं, अगर राजीव गांधी, इंदिरा जी शहीद हुए, क्या बीजेपी, क्या सीपीएम, क्या सीपीआई, ऑल पॉलिटिकल, उस वक्त तो चार पाँच पार्टियाँ होती थी, ऑल पॉलिटिकल पार्टी ने क्या इसका विरोध नहीं किया? क्या अटल बिहारी बिहारी वाजपेयी जी ने विरोध नहीं किया? क्या लाल किशन आडवाणी ने विरोध नहीं किया? मेरा सवाल है, रिकॉर्ड, क्या उनको कहा कि इंदिरा गांधी जी की मौत एक ड्रामा था? क्या राजीव गांधी की मौत एक ड्रामा था? क्या सरदार बेअंत सिंह की शहादत एक ड्रामा था? पर हां, सवाल नहीं, पर M.S.
जवाब लेते हैं।
BITTA के ऊपर जो हमले हुए वो एक ड्रामा जरूर मैंने सुना और अपनों से सुना, अपनों से, सीपीएम, सीपीआई, बीजेपी से नहीं सुना, अकाली दल से नहीं सुना, अपनों से सुना, बर्दाश्त किया। गम है, पीड़ा है।
क्योंकि सत्तर हजार कुर्सियाँ, सात हजार आदमी, सात सौ, सात सौ आदमी।
बिट्टा साहब ये कह रहे हैं प्रधानमंत्री ने प्रधानमंत्री ने इवेंट बनाने की कोशिश की है अपनी सुरक्षा को।
लो, मैं मैडम मुझे ये बताइए, सांपला जी, जब आतंकवाद था पंजाब में, जब हर तरफ खून की होली खेली जा रही थी, जब बसों से ट्रेनों से निकाल करके सिख भाइयों को छोड़ दिया जाता था और हिंदू भाइयों को निकाल करके गोलियों का निशाना बना दिया जाता था, उस वक्त कहाँ थे? थोड़ा सा इतना बता दे, मैं कोई गुस्सा नहीं कर रहा हूँ। ये कह रहे ना पंजाबियत बदनाम हुई, पंजाबियत उस वक्त बदनाम हुई जब छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ। पंजाबियत उस वक्त बदनाम हुई जब छत्तीस हजार से इन उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम हुआ। पंजाबियत उस वक्त बदनाम की गई जब इंदिरा गांधी को मार दिया और उसके बाद चौरासी के दंगे हुए, पंजाबियत उस वक्त बदनाम हुई जब उस वक्त की सेंटर की इंटेलिजेंस एजेंसियाँ, उस वक्त की सरकारों ने भिंडरावाले को हरमंदर साहब में भेज दिया। अकाली दल समाप्त, प्रकाश सिंह बादल की पार्टी समाप्त, सदा हम राज करेंगे। उस वक्त पंजाबियत कहाँ थी? क्या हमने निचोड़ आज तक ये जो आतंकवाद की खालिस्तान की नहीं रखी गई, रखी थी उस वक्त की रॉ की एजेंसियों ने। किसके कहने पे रखी थी? उस वक्त रखी थी सेंटर की इंटेलिजेंस एजेंसियों ने। उस वक्त किसने रखी थी? भिंडरावाला हरमंदर साहब ने किसने घुसेड़ा था? हथियार कैसे अंदर आए थे? इलेक्शन कब हुई थी? तब इलेक्शन किसने जीती थी? अरे ये जिंदगी का दौर ऐसा चलता रहेगा। दो दो प्रधानमंत्री खोलिए, चीफ मिनिस्टर खोलिया, नरेंद्र मोदी भी निशाने पे, कितनी देर तक पॉलिटिक्स करते रहेंगे? हम निचोड़ में आए। ये कांग्रेस और बीजेपी की लड़ाई नहीं है। आज नरेंद्र मोदी है, कल कोई और प्रधानमंत्री होगा, फिर कोई और, फिर कोई और। क्या सबकी जिंदगियों को खतरा चलता रहेगा और एक पार्टी दूसरे पे इल्जाम लगाती लगाती प्रधानमंत्रियों को शहीद करते रहेंगे? सवाल सबसे बड़ा कि प्रधानमंत्री हिंदुस्तान का क्या दुनिया में मैसेज गया? दो प्रधानमंत्री तो चले गए, तीसरा निशाने पे था, एक चीफ मिनिस्टर को कर दिया। ये हमारे देश के ऊपर इतना भारत, मजबूत भारत, इतनी बड़ी ताकत, और पाकिस्तान के चने चबा दिए। 370 रोज मारते, रोज मुर्गों की तरह निकाल करके रोज काट काट के मारते हैं। और आज हमारे भारत की ये छोटी सी बात के हालत कर दी। अगर सारी पॉलिटिकल पार्टियाँ ये कहती प्रधानमंत्री जी के ऊपर जो हमला हुआ, प्रधानमंत्री जी हमारी राजनीतिक लड़ाई हो सकती है, हम चुनाव में एक दूसरे के खिलाफ तो बोल सकते हैं, पर आपकी सुरक्षा के साथ खिलवाड़ हुआ, राजीव गांधी के साथ भी ऐसे हुआ था, हम आपके साथ खड़े नहीं। हम कहते तमाशबीनी, हम कहते ड्रामा, हम कहते नौटंकी। देखो मैडम, ये जो कॉल है इसके हमें घबराना नहीं चाहिए, इसको सीरियस ना ले, सिर्फ पन्नू को सीरियस ले। और जो घर में बैठे हुए गद्दार है ना, जो इंफॉर्मेशन दे रहे हैं पन्नू को, जो टेलीफोन नंबर हमारे एडवोकेट जो केस लड़ रहे हैं, कोई ना कोई तो हमारे अंदर ऐसा बेती होगा जो टेलीफोन लेकर के उनको पहुंचाता होगा। हमें घर के अंदर से करने की जरूरत है। और ये जो डिस्कशन के अंदर ये जो पॉलिटिकल पार्टियाँ कह रही हैं ना ड्रामा है, नौटंकी है, ये सबसे बड़े गद्दार हैं। इस मुल्क के, इस भारत माता की पीठ पे छुरा मार रहे हैं। और ये इंदिरा गांधी और राजीव गांधी और बेअंत सिंह के इतिहास को भूल गए।
कभी भी कोई आदमी लपेट में आ सकता है, फिर शोर मचेगा। पर दूसरी पार्टियाँ कभी आपके खिलाफ ऐसी गंदी भाषा का प्रयोग नहीं करेंगी, इसलिए मैं अभी भी कहता हूँ, संभल जाओ। फ़ोन कॉल आ रहे हैं, आपके सामने धमकियाँ आ रही हैं, कभी भी कुछ भी किसी का हो सकता है। मत इस पंगे में पड़ के अपनी कौम को, अपनी पार्टी को, अपने लीडरों को बदनाम मत करो और खुल के कह दो, सुरक्षा में चूक हुई, सुरक्षा में चूक हुई, जो जिम्मेदार है उसकी सजा भुगती जाइए। हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री जी ने गुरु नानक देव जी के दिन के ऊपर रमाला बाँध के गुरु महाराज साहब का, हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री, किसी ने चौरासी के दंगों की क्षमा नहीं मांगी, किसी ने ब्लू स्टार ऑपरेशन की क्षमा नहीं मांगी, किसी ने छत्तीस हज़ार बेगुनाहों का कत्लेआम हमारी राजनीतिक लोगों की गलतियों से, उस वक्त की सेंटर की इंटेलिजेंस एजेंसियों की गलती से हुआ, किसी ने क्षमा नहीं मांगी, पर हिंदुस्तान के प्रधानमंत्री ने हाथ जोड़ के दुनिया में कहा, अरे किसान भाइयों मुझे क्षमा करना, अगर आपको कानून अच्छा लगे बता देना, मैं फिर कर दूँगा, मुझे क्षमा करना।
ठीक।
वो आपको तो कुछ भी नहीं करना, अंदर जाके फोन पे कह दो प्राइम मिनिस्टर साहब गलती
M.S. BITTA साहब कुछ कहना चाह रहे पहले उनका कमेंट लूँगी, उसके बाद प्रीतपाल सिंह, प्लीज़ जल्दी जल्दी।
देखो, जो भाटिया जी ने पहले भी कुछ बात कही, पन्नू टन्नू नहीं, भाटिया जी इसको पन्नू टन्नू नहीं कहना, इसको लट्टू कहना, लट्टू लट्टू। आप और मैं इसका नाम लट्टू, ये कुछ भी नहीं है, ये डराता है लोगों को, लट्टू है ये। दूसरी हाँ, लट्टू है ये, है क्या, मैं जानता हूँ इसकी औकात क्या, कभी इसकी हिम्मत है। मैं तो कहता हूँ अदिति मैडम जी को कहता हूँ, आप मैं और पन्नू को बुला ले उधर से, कभी जोड़ ले लाइन, देखो कितना मजा आएगा। ये कभी फोन पे भी आ जाएगा ना, मुझे बता देना, ये कुछ नहीं है।
धागा धागा है क्या?
दूसरी बात मैं, दूसरी बात मैं है?
बिट्टा भाई धागा है क्या?
हाँ जी हाँ
लट्टू को नचा दे जरा। धागा हो तो लट्टू को नचाए जरा।
ना नचा, मैं रोज नचाता हूँ, नचाता हूँ, वो बोलता ही कुछ नहीं है, भाग जाता है मेरे से, पता नहीं क्या बात है।
हाँ।
चलो बहन जी, मैं एक बात कहूँ, किस दिन आपको कहा ना इन्होंने इनका कुछ दिन मनाए, आप जितनी मेहनत कर रहे हैं, मेरी आपने शायद मेरी बेनती स्वीकार कर ली परसों। मैंने आपको एक रिक्वेस्ट की थी मैडम त्यागी जी, ये एक आंदोलन की तरह है, ये भी हिंदुस्तान का प्रधानमंत्री कोई हो, हिंदुस्तान की सुरक्षा व्यवस्था, प्रधानमंत्री के अलावा हिंदुस्तान की सुरक्षा व्यवस्था ये एक आंदोलन की तरह है, आपके द्वारा इसको न तक हमने जाना ही जाना है। पाकिस्तान के साथ किसकी तारें जुड़ी थी, कौन कौन बाजवा को मिलता था, मैं नाम नहीं लूँगा, कौन कौन अधिकारी राजनीति गुलामी में काम कर रहे थे अच्छी पोस्टों को लेने के लिए, क्यों बार बार जोर लगाया, इसी को लगाओ, इसी को लगाओ, होम सेक्रेटरी ये लगाओ, डीजीपी ये लगाओ, चीफ सेक्रेटरी ये लगाओ, क्यों? कारण क्या इंटरेस्ट है? कोई अधिकारी लगे, हम भी मंत्री रहे, भाटिया जी ने भी बड़ा कुछ देखा होगा। अगर हम अच्छा कर्म करने वाले तो दूर नहीं है।
ठीक सा
सवाल सबसे बड़ा ये है, ये सुरक्षा की तय हिंदुस्तान में नहीं, पन्नू के पीछे कौन है पता आपको? पन्नू के पीछे चाइना और पाकिस्तान आईएसआई है। जब चाइना के द्वारा हमारे जवान सिंह गुरतेज सिंह, जिसने कहा था बोले सो निहाल करके 25 सैनिकों को टुकड़े टुकड़े कर दिए थे, उस वक्त पन्नू चाइना की तारीफ कर रहा था। जब पंजाब का योद्धा चाइना को जवानों को लेड़ते लेड़ते शहीद हुआ था।
बिट्टा साहब,
देखो, ये जो बात हो रही है ना कि हमने दस हजार आदमी लगाया, सुरक्षा के लिए दस हजार आदमी जरूरी नहीं है, पचास आदमी हो कड़क, कई वर्षों से सुरक्षा में हो कड़क। अगर सोनिया गांधी, राहुल गांधी जी, प्रियंका गांधी जी को मुझे भी सुरक्षा दी है ना, या और लोगों को, तो कोई किसी पे एहसान नहीं कर रहा, वो कर्तव्य को पूरा कर रहा है, वो थ्रेट प्रोटेक्ट ही है। अगर पंजाब में सुरक्षा दी गई नरेंद्र मोदी जी को, तो उसको बार बार सुनाया नहीं जाना चाहिए, यह कर्तव्य बनता है। दस हजार की गिनती, पांच हजार की गिनती, एक हजार की गिनती बिल्कुल बेकार है। अगर प्रधानमंत्री गिर जाता है चारों तरफ पाकिस्तान के दस किलोमीटर के अंदर, और जवान आंदोलनकारियों से चाय पी रहे होते, चाय, यह सीरियसपन है क्या?
सर बताना तो पड़ता है ना।
मेरे पास भी पंजाब पुलिस के कमांडो, यह सीरियसपन है। अरे प्राइम मिनिस्टर आया है, आंखें ऐसे, हाथ पीछे आगे ऐ होना चाहिए। अरे दस हजार आदमी लगा दिया, पर प्रधानमंत्री तो बच ही नहीं सकता। एक हजार पांच सौ प्रधानमंत्री बच सकता है, क्योंकि उनको पता है मेरी जिम्मेदारी क्या है। हम निकल जाते, भर दो भर दो, गाड़ियों में भर दो, ओए उनको समझाना पड़ेगा भैया ऐसे खड़ा होना है, आपने मेरी तरफ नहीं देखना। मैं भी फंक्शनों में जाता हूं, मैं जवानों को कहता हूं बुलेट प्रूफ जैकेट पहनी नहीं पहनी भैया पहनो, मुझे तब बचाओगे जब आप बचोगे। पहले कई जवान उड़ते हुए देखे, मेरी तरफ नहीं देखना, एक जवान देखेगा ऊपर देखो इधर देखो, इसको सुरक्षा कहते। ये कौन सी सुरक्षा? दस हजार भर दो, भीड़ भर दो, जितनी भीड़ भरोगे जितनी सुरक्षा ज्यादा रखोगे उतना नुकसान होगा, अवश्य होगा। मैं फिर कहूं, केरला, गुजरात, कौन सी ऐसी जगह है सुरक्षा देखो, एक नंबर सुरक्षा। रोज जाता हूं, कोई ना कोई फंक्शन होता है, आप फूलों की तरह जाते, फूलों की तरह लेके आते।
सवाल है, हम कहें थोड़ा सा इधर उधर नहीं। अभी मैं कहीं गया, सारी रात जो मेरा कमरा बाहर जवान बैठा हुआ है, दस बार देखा एंड बिल्कुल आँखें खुली, इसको सुरक्षा कहते हैं। अगर वहाँ मैं दस हजार की दो सौ की भीड़ भर दूँ, सब सो जाएँगे, कोई ड्यूटी नहीं देगा। ये मेरे कहने का मतलब, एहसान मत करो ना। दिल्ली सेंटर की सरकार एहसान करती है ना हम करते हैं। कल बैठे थे पूना वाला साहब, परसों बैठे थे, एक एक डिबेट में कह दिया जीटीवी में, बिट्टा जी को तो पुरानी बात, बिट्टा जी को हमने सुरक्षा दे रखी। मैंने कहा तू मेरे पे एहसान करता क्या, जा अभी ले ला देता हूं सोनिया गांधी जी को, अभी देता हूं कोठी की चाबी ले ले, जा ले ले सुरक्षा। एहसान किस बात का? आपके पानी पी के जीते हैं हम, देश के लिए खून दिया हमने। अगर आपके पास सुरक्षा है, मेरे पास क्यों नहीं भाई? तुमको ही हक है सारी जिंदगी, तुम ही सुरक्षा में रहोगे। मैंने शरीर पे कांग्रेस का तिरंगा झंडा चौक उठा के और देश का झंडा उठा के क्या बम नहीं खाए थे? मैं भेड़े बकरियों में आता हूं क्या? मैं लचर हूं क्या? मैं सड़कों पे चलता आदमी हूं। मेरे साथ सत्तर लोग शहीद हो चुके हैं, वो भेड़े बकरियां देखा।
हमने तो बिट्टा साहब बिट्टा साहब इस, इस डिबेट में कहा है कि आप कांग्रेस के एसेट्स रहे हैं।
मेरे साथ जवान शहीद हो, वो भेड़े बकरियां देखता। आपकी सुरक्षा, आपकी सुरक्षा तो सुरक्षा, आपकी कुर्बानी तो कुर्बानी।
बिट्टा साहब, मैंने तो इस मैंने इस डिबेट में कहा है कि आप कांग्रेस के एसेट्स रहे हैं।
बिट्टे जैसा आ जाए तो सड़क पर रुलता फिरता आदमी, ये फर्क है। धन्यवाद आपका, बहुत शुक्रिया, शुक्रिया आपका। आपके ऊपर गिला नहीं मैं करता, जो मेरे साथ जिंदगी में हुआ सुरक्षा को लेके, जो मेरे साथ सांपला जी पॉलिटिकल टेररिज्म हुआ, अगर कभी आके देख लोगे ना उन किताबों को, उन पेपरों को, उन सरकारी पेपरों को, भगवान की कसम आप एक महीना सो नहीं पाओगे और आप देखोगे कि ये आदमी जिंदा कैसे है, मर मर के फिर भी बोनस की जिंदगी में देता। मैं कई बार कहता हूं, बिट्टा बम्बों से नहीं हारा, बिट्टा आतंकवाद से नहीं हारा, बिट्टा मौत से नहीं हारा, बिट्टे की मौत से दोस्ती, बिट्टा हारा है कांग्रेस से नहीं हारा। कांग्रेस की, कांग्रेस मेरी मां, कांग्रेस की लीडरशिप के पॉलिटिकल टेररिज्म से बिट्टा हार गया। बिट्टे की तो बम गोलियाँ दोस्त है, बिट्टे की तो मौत दोस्त है। मैं कांग्रेस को कभी गाली नहीं दी और कभी नहीं दूँगा। कांग्रेस में सुभाष चंद्र बोस रहे कांग्रेस के प्रेसिडेंट, सरदार पटेल रहे, लाल बहादुर शास्त्री रहे, इंदिरा गांधी ने पाकिस्तान के दो टुकड़े किए।
ठीक
कांग्रेस भाई, हम हम उस कांग्रेस के सिपाही हैं, वो अलग बात है। हमने हमें अकेला छोड़ दिया, हमने मौत से और लाल रंग के खून से कांग्रेस के मेंबर में दोस्ती कर ली, इन्होंने कुर्सी सतह से सांपला साहब दोस्ती कर ली।
ठीक बिट्टा साहब।
फर्क तो इतना है, मैं कभी किसी में गया तो नहीं, को पद तो नहीं लिया पच्चीस साल से के, और आगे भी नहीं लूँगा।